कार्यक्रम कलाकार अनूप भैया, आदरणीय सभासद जी,
भाई तुमका बड़ा भाई मानित रहने यार।
हर कलाकार ये चाहता है कि उसकी तरफ से अच्छा प्रदर्शन हो,
सही सही है उनका भैया,
और कभी कभी गाए हुए गीत को भी दोहराना पड़ता है।
सही।
जनता की फरमाइश रहती है कि हम यही सुनेंगे। हाँ, ये और बात है कि भाई कुछ लोग उसको सुने हैं तो उनको लगता होगा कि यार इसको तो सुने थे हम, जाहिर सी बात है। आइए प्रयास कर रहा हूं पुनः, वैसे हमने प्रयास किया है कि आप सभी को संतुष्ट किया जाए।
हाँ
आइए एक बारी पुनः चलते हैं जवाबी की तरफ।
बउआ शांति बनाए रखो।
एक पंक्ति सुनिएगा कि खुद तो बहे प्रयागराज, आज हम सभी लोग गंगा के तट पर स्नान करने जाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
कि खुद तो बहे मन मैली कुचैली। निवेदन कर रहा हूं जनता जनार्दन से, जितने भी लोग हैं सुनिएगा कि खुद तो बहे मन मैली कुचैली, पर अपने सपूतन को नहलाती और धुलाती है। खुद तो बहे मन मैली कुचैली, पर अपने सपूतन को नहलाती और धुलाती है। खुद तो करे पान दूध फूल पर गुजारा। हम आप गंगा स्नान के लिए जाते हैं तो थोड़ा सा दूध मिल गया, वहीं पर बगल में घाट पर ही पान फूल मिल गया, चढ़ा दी। कि खुद तो करे पान फूल दूध पर गुजारा, पर अपने सपूतन को ये पेट भर भोजन कराती है। और आदरणीय मृत्यु की बेर, मृत्यु की बेर अगर यही दो बूंद कंठ में पड़ जाए, मृत्यु की बेर अगर यही दो बूंद कंठ में पड़ जाए, तो यही दो बूंद वैकुंठ को भिजवाती है।
और ऐसी महतारी कहां मिलेगी जग में, ऐसी महतारी कहां मिलेगी जग में जो मरने के बाद भी अपनी गोदी में सुलाती है। तो प्रेम से बोलो गंगा मैया की। दादा, संपूर्ण रात्रि दोनों कलाकारों को श्रोताओं की तालियां भी मिली हैं और पुरस्कार आशीर्वाद भी मिला है, तो फिर कैसे ये मान लिया जाए कि कहीं से गड़बड़ी हुई है। चलिए आइए।
बउआ उधर चले गए तुम।
कि गम की घटाएं जो छट जाएगी, गम की घटाएं जो छट जाएगी, बाहों से दीवार फट जाएगी, जब सामने से ये हट जाएगी, घूंघट में गोरी सिमट जाएगी। अरे रोज खुल जाएगी टूट कर, कितनी नजरों के तीर सहती है ये खिड़की, ये खिड़की जो बंद रहती है। मेरी दुश्मन है ये, मेरी उलझन है ये, मेरी दुश्मन है ये, मेरी उलझन है ये, बड़ा तड़पाती है, दिल तरसाती है ये खिड़की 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 खिड़की, हाँ खिड़की खिड़की, ये खिड़की जो बंद होती।
ये खिड़की जो बंद रहती है। बढ़िया खंडगीत सुबह के वक्त को देखते हुए आदरणीय दादाजी ने दिया है।
क्या बात,
प्रयास कर रहा हूं और कि कुछ बन जाए। और आपने दिखाया कि ये हवा जब दूर होती है,
ओहो
हवा दूर हुई तो सांसें थम गई, तन निर्जीव हो गया, पिंजड़े से पंछी उड़ गया।
सही है, उड़ गए उड़ गए
गुरु खूब मुस्कुरा रहे हो आज,
जियो।
कुछ पाए हो? दादा सुनिएगा, आनंद आएगा। आज मेहनत दोनों कलाकारों की तरफ से हुई है।
हाँ।
आपने कहा कि हवा जब दूर होती है, जवाबी एक चक्कर की हो चाहे 10 चक्कर के लिए नरम नहीं होनी चाहिए।
हाँ, ऐसा थोड़ी।
उस मंच पे, दादा के मंच पे चाय पहुंचाइए, क्योंकि उम्र का फर्क है।
और चाय ना हो तो ठंडा पानी पहुंचा दो, उनका बहुत जरूरत है।
सुनिएगा दादाजी, आपने खंडगीत सुना है, दादाजी की तरफ से जवाब का प्रयास कर रहा हूं। आदरणीय बड़े भैया, बना पांच तत्वों से मानव का तन, क्षिति जल पावक गगन समीरा।
गुरु हमारे यहाँ से है।
बना पांच तत्वों से मानव का तन, मिला प्राण इसको हुआ ये रतन। तन में हो जाता है परिवर्तन, छूट जाए धन धाम और ये वतन। दादाजी आपने बात की कि जब हवा दूर होती प्राण छूट जाता है।
हाँ।
प्राण तो छूट जाता है दादाजी, लेकिन अरे निर्धन हो चाहे या धनवान हो, जुदा तन से जब प्राण होता है, जुदा तन से जब प्राण होता है, पल में प्राणी निष्प्राण होता है।
अच्छा खासा तो बैठ रहे वह नहीं चलेगी।
अनु भैया कि पल में प्राणी ये निष्प्राण होता है, सबका जीवन है ये और संजीवन है ये।
क्या बात, क्या बात, क्या बात गुरु।
सबका जीवन है ये और संजीवन है ये, लेकिन प्राण के बीच में प्राण तो चला जाता है, लेकिन जो आत्मा रहती है, बस इतना बताने का प्रयास कर रहा हूं कि सबका जीवन है ये और संजीवन है ये, कभी मरता नहीं कभी जलता नहीं, जुदा तन से जब प्राण होता, तो पल में प्राणी निष्प्राण होता है, जुदा तन से जब प्राण होता। प्रेम से बोलिए परमपिता परमेश्वर की प्रेम से राधे कृष्ण की।
जय
आइए, ये था खंडगीत का प्रयास और एक बढ़िया गजल दिया है आपने, यकीन मानिए मैंने सुना नहीं है दादाजी इसको, लेकिन निभाने का प्रयास कर रहा हूं।
बिल्कुल। हाँ, राइटर हमेशा बुजुर्ग लेके चलना चाहिए।
कि उम्र जलवों में बसर हो, नहीं सुना है लेकिन प्रयास कर रहा हूं।
बिल्कुल।
कि उम्र जलवों में बसर हो, ये जरूरी तो नहीं, उम्र जलवों में बसर हो, ये जरूरी तो नहीं, उम्र जलवों में बसर हो, ये जरूरी तो नहीं। हर सबे गम, हर सबे गम, हर सबे गम की डगर हो, ये जरूरी तो नहीं। दादा गीत आया है बहुत बढ़िया, लेकिन जवाब भी सुनेंगे तो आपका मन प्रसन्न होगा, या मेरा विश्वास है। आपकी पंक्ति कह रहे कि सदा फूलों की डगर हो ये जरूरी तो नहीं। बड़े भैया जो पीछे बैठे हैं सबसे निवेदन कर रहा हूं, सुनिएगा। पंक्ति आपकी सवाल की कहने कि सदा फूलों की डगर हो ये जरूरी तो नहीं, हर सदा फूलों की डगर हो ये जरूरी तो नहीं, हर कोई राजकुंवर हो ये जरूरी तो नहीं। क्या बात। दूसरी बात, वो छिपाने के लिए आधी घड़ी काफी है, साधना 8 पहर हो ये जरूरी तो नहीं। एक पहर भी भगवान को मनाने के लिए पर्याप्त है। तो आइए प्रयास कर रहा हूं दादा। कि सदा आसान सफर हो। आदरणीय सभासद जी, बड़े भैया
क्या बात, क्या बात भाई, वाह।
अनूप भैया, कि सदा आसान सफर हो ये जरूरी तो नहीं, सदा आसान सफर हो ये जरूरी तो नहीं, राह हर खूनी खतर हो,
क्या बात, क्या बात, क्या बात।
राह हर खूनी खतर हो ये जरूरी तो नहीं।
ये जरूरी तो नहीं,
दादाजी, वाजपेयी दादाजी, एक लाइन सुनिएगा। कि निकला सागर से जहर जिसको शिवजी ने पिया, निकला सागर,
क्या बात है,
निकला सागर, निकला सागर से जहर जिसको शिव जी ने पिया। दादा अरे हर कोई शिव सा अमर हो,
क्या बात है,
वाह गुरु वाह, क्या बात है
कि हर कोई शिव सा अमर हो ये जरूरी तो नहीं।
हर कोई शिव अमर हो ये जरूरी तो नहीं। हर कोई शिव अमर हो ये जरूरी तो नहीं।
अच्छा फिर से निकला सागर से जहर जिसको शिव जी ने पिया,
एक बार। और थोड़ा
निकला सागर से जहर जिसको शिव जी ने पिया, हर कोई शिव सा अमर हो ये जरूरी तो नहीं। हर कोई यकीन मानिए आप पैसा ना दीजिए, लेकिन अगर आपको आनंद आए तालियां दीजिए, वो आप समझिए हम दोनों कलाकारों के लिए ऊर्जा का काम करती है। ये पंक्ति बगैर कहे आपसे ताली बजवाएगी।
हाँ सही बात, अगर पैसा है तो पैसा भी दे दीजिए, कोई मना ही नहीं।
ये पंक्ति मैं पढ़ूंगा दादाजी, मेरा विश्वास है आपकी ताली अपने आप बजेगी। क्या?
नहीं पैसा मिलेगा मिलेगा।
व्यंग बाणों से छलनी माना होता जिगर, व्यंग बाणों से छलनी माना होता जिगर,
हाँ
व्यंग बाणों से छलनी माना होता जिगर, लेकिन सबका पत्थर सा जिगर हो,
क्या बात है गुरु, ये इसे कहते हैं अनुभव।
कि सबका पत्थर सा जिगर हो ये जरूरी तो नहीं। सबका
पत्थर सा जिगर हो ये जरूरी तो नहीं। सबका पत्थर सा जिगर हो ये जरूरी तो नहीं।
और एक लाइन दादा, और आदरणीय सभासद जी, बड़े भैया, आनंद आ रहा है कि नहीं?
एक लाइन और।
एक लाइन और सुनिएगा। क्या?
ये जवाब भारी पड़ गया।
हवा तूफान चले, ये हवा हवा तूफान चले और मचा दे कहर, हवा तूफान चले और मचा दे ये कहर, कि हर हवा में, हर हवा में हो कहर, हर हवा में कहर हो, ये जरूरी तो नहीं। हर हवा में कहर हो, ये जरूरी तो नहीं। हर हवा में कहर हो, ये जरूरी तो नहीं। कि हर कोई सा अमर हो, ये जरूरी तो नहीं। हर कोई सा अमर हो, ये जरूरी तो। प्रेम से बोलो उमापति महादेव की जय, राधे कृष्ण भगवान की जय हो, सच्ची सरकार की
जय हो, जय हो, जय हो। गुरु।
और ये सम्मानीय आदरणीय श्री अरुण यादव जी और बड्डू भैया, आपकी तरफ से ये 151 पत्र मुद्राएं पंक्तियों पर सादर प्रणाम है। और आइए एक छोटा सा गीत, जैसा कि दादा ने इंगित भी किया था और समय से कार्यक्रम भी प्रारंभ हो गया था, आप लोग बैठे, लेकिन ये गीत मेरी इच्छा है आप लोगों के सामने गाने की। वो गीत तो आपने सुना था जो मैंने सुनाया था, लेकिन एक गीत सुनिएगा, आपको अच्छा लगेगा।
हेलो, दादा तुम बढ़ा दो भैया। हेलो हेलो हेलो, थोड़ा बढ़ा दो, मेरे टाइम है ना। हेलो हेलो,
सुबह का वक्त है दादाजी।
क्या हारमोनियम, वाह।
सबसे पहले आप तर्ज सुनेंगे। कि आखिर पल है, आखिर है, तुझको ढूंढ रही है।
आखिरी पल है, आखिरी आहें तुझको ढूंढ रही है, डूबती सांसें बुझती निगाहें तुझको ढूंढ रही है। सामने आ जा एक बार हो, सामने आ जा एक बार आजा, मैं तो मिटा हूँ तेरी प्यार में, तुझको पुकारे मेरा प्यार। आजा मैं तो मिटा हूँ तेरे प्यार में, तुझको पुकारे मेरा प्यार। आजा मैं तो मिटा हूँ तेरे प्यार में, तुझको पुकारे। बस जहां से आदमी दादाजी ने छोड़ा है बस वहीं से बात कर रहा हूं। एक एक लाइन सुनिएगा, चूंकि कीर्तन एक शाब्दिक आनंद है और कीर्तन एक संदेश है।
सही।
बड़े भैया कहना हुआ कि ईश्वर के बंदे सावधान हो। आशीष भैया कि ईश्वर के बंदे सावधान, वो देखो। पंक्ति पसंद आए तो आशीर्वाद चाहूंगा यहां से लेके वहां तक। ईश्वर के बंदे सावधान, वो देखो मौत खड़ी है तेरी राह में। ईश्वर के बंदे सावधान, देखो मौत खड़ी है तेरी राह में। ईश्वर के बंदे कि पापों की गठरी सर पे लाद के मूर्ख घूम रहा है। ओ पापों की गठरी सर पे लाद के मूरख जो तू घूम रहा है। दादाजी आपने कहा था सामाजिक गीत, मैंने इस गीत को चुना, मुझे अच्छा लगा ये, और नया भी है, सबके लिए नया हो जाएगा। कि भूल भुलैया में तू भूला हुआ है, नाहक झूम रहा है। भूल भुलैया में भूल रहा है, नाहक झूम रहा है। तो तू है चार दिन का मेहमान हो, तू है चार दिन का मेहमान। देख वो देखो मौत खड़ी है तेरी राह को, है सावधान। देखो मौत खड़ी है तेरी राह में। दूसरी पंक्ति दादाजी कि खेल खिलौने तूने, खेल खिलौने तूने बचपन गवाया, मिलती प्रीति गई है। अब काम क्रोध लोभ मोह में जवानी सारी तेरी बीत गई है। काम क्रोध लोभ मोह में सारी जवानी तेरी बीत गई है। किया धनवा बल पे गुमान हो, किया धनवा बल पे गुमान। वो देखो मौत खड़ी है तेरी राह में, ईश्वर के बंदे सावधान। देखो मौत खड़ी है तेरी राह में, ईश्वर के बंदे। एक पंक्ति और दादाजी कि आया बुढ़ापा जर्जर हो गई काया, ढलने लगी ये उम्र है। सारा जीवन आदमी धन के पीछे पड़ा रहता है, लेकिन कि आया बुढ़ापा जर जर हो गई काया ढलने लगी ये उम्र है, और सूझे ना डगर चलना तू भर हुआ गई झुक ये कमर है।
यही सच्चाई है जीवन की।
तेरे अपने भी तुझसे परेशान है। ये जीवन का सच है।
सही बात।
कि तेरे अपने भी तुझसे परेशान, वो देखो मौत खड़ी है तेरी राह में, ईश्वर के बंदे सावधान, देखो
मौत खड़ी है तेरी राह में, ईश्वर के बंदे।
एक पंक्ति और कि माटी की काया तेरी हो जाए माटी खत्म होगी कहानी। सभी जानते हैं। माटी की काया तेरी हो जाए माटी खत्म होगी कहानी। अब दो गज जमी के ऊपर दो गज जमी के नीचे जाए जिंदगानी।
दो गज जमी के ऊपर दो गज जमी के नीचे जाए जिंदगानी।
जान जान करके अनजान हो, जान जान करके अनजान, वो देखो मौत खड़ी है तेरी राह में, ईश्वर के बंदे सावधान,
देखो मौत खड़ी है तेरी राह में, ईश्वर के बंदे।
बस आखिरी पंक्ति कि क्या लेके आया था तू, क्या लेके जाए, खोया तन ये रतन है। खाली हाथ आए थे और जाना भी खाली हाथ है। इसका भजन ही केवल मुक्ति का साधन सागर और ना यतन है। दादाजी पंक्ति पसंद आए तो आशीर्वाद दीजिएगा। कर्म ही जगत में प्रधान हो, कर्म ही जगत में है प्रधान, वो देखो मौत खड़ी है तेरी राह में, ईश्वर के बंदे सावधान,
देखो मौत खड़ी है तेरी राह
अमर हो। वो देखो मौत खड़ी है तेरी राह में, ईश्वर के बंदे सावधान। प्रेम से बोले सच्चे दरबार की
जय हो।
अब जैसा आदेश करें
एक राष्ट्रीय गीत
जी
कटपीस गाओ।
कटपीस। आइए एक खंड गीत आदेश हुआ है,
हाँ सुनिए।
एक गीत बजा, थोड़ा सा 60-70 से 90 में आने का प्रयास कर रहा हूं।
उम्र भी हो गई।
अरे कि जाते जाते कोई मेरी खुशियों को ले गया। दादाजी शायद आप ना सुने होंगे, बहुत कम ही गाया एक दो बारी, और आप सबको ही देख करके मैं गाने का प्रयास कर रहा हूं। जाते जाते कोई मेरी खुशियों को ले गया, सुनी सुनी अखियों को गम कोई दे गया। आस जो लगाई है आंख भरवाई है, ओ इतना भी कोई सताए न रब्बा, अरे जिंदगी में कोई कभी आए न रब्बा, आए तो कभी फिर जाए न रब्बा। दोनों अगर हो आंख में आंसू, फिर कोई पहले हंसाए न रब्बा।
दिल कोई कहे दे हंसाए रब्बा।
कटपीस को मन लगा करके सुनिएगा, सुबह में तरोताजा कर देगी। बस दादा निवेदन है, सुनिएगा।
हाँ, जिंदगी में कोई आए ना रब्बा।
जब श्री राम वन चले गए, सूचना मिली भरत को, ननिहाल से वापस आए। और जब आए तो माता कैकेयी से भेंट हुई। माता कैकेयी ने कहा, पुत्र भरत, तुम्हारे लिए अयोध्या का सिंहासन खाली है। भरत जी कुपित हो गए, दुखी हो गए, क्रोधित हो गए और कहा, मां आज के बाद से ये भरत तुझे कभी मां नहीं कहेगा, ये भरत तुझे कभी मां नहीं कहेगा।
सही बात।
कैकेयी की आंखें भर आई,
ओहो, बड़ी दुख भरी कहानी।
कैकेयी की आंखें भर आई और कैकेयी ने कहा, भरत सही कह रहे हैं, आज के बाद मुझे मां मत कहना। बस एक तर्क है दादाजी, कहा आज के बाद मुझे मां मत कहना, लेकिन एक बात बता दो, बस एक बात बता दो, पसंद आए दादाजी तो आशीर्वाद चाहूंगा। कहा कैकेयी ने, भरत कि पतझड़ को कोई आके मधुमास लिख दे। कहा भरत कि पतझड़ को कोई आके मधुमास लिख दे, और धरती को कोई आके आकाश लिख दे, अब मेरे भरत से रावण का नाश लिख दे।
सही सही ट्रेनिंग ले रही।
चूंकि भरत ने एक बात और कही थी कि मां तूने भैया राम के लिए वन मांग लिया, मेरे लिए वन मांग लिया होता मैं खुशी खुशी वन चला जाता। तो कहा मांग तो लेती कह के भरत, लेकिन एक बात बताओ
क्या?
कि मेरे भरत से रावण का नाश लिख दे, अयोध्या में कोई कल का इतिहास लिख दे। भरत अगर राम के अलावा कोई हो तो सामने कोई हो मेरे आए तो वैसा,
जय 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 जय।
कि सामने मेरे कोई हो आए तो वैसा, और आए तो कुछ कर दिखाए भी ऐसा। अब भरत क्या तुम्हारे में शक्ति है? अरे मेरे पति को जीवित कर दे, अरे विधि का लेख मिटाए कोई ऐसा। अगर ये सारी चीजें श्री राम के अलावा किसी में हो तो मेरे सामने ले आओ। कि पतझड़ को आके कोई मधुमास लिख दे, धरती को कोई आके आकाश लिख दे, मेरे भरत से रावण का नाश लिख दे, अयोध्या में कोई कल का इतिहास लिख दे। अरे सामने कोई हो मेरे आए तो ऐसा, आए तो कुछ कर दिखाए भी ऐसा, मेरे पति को जीवित कर दे, विधि का लेख मिटाए कोई ऐसा। प्रेम से राजा रामचंद्र की जय हो, सावरे सरकार की जय हो, रानी सरकार की जय हो। ये था अपनी तरफ से छोटा सा प्रयास। बहुत बहुत धन्यवाद है दादाजी। कलाकार प्रयास करता है कि आपको संतुष्ट कर सके, लेकिन कलाकार की सबसे बड़ी कमजोरी होती है कि अगर बीच में से उठ के किसी ने डिस्टर्ब कर दिया तो आप समझ लीजिए कि कलाकार संभल जाए, ये भगवती कृपा नहीं, संभल नहीं पाता है।
सही सही सही।
क्योंकि वो इतनी मेहनत करता है कि आप संतुष्ट हो दादा। और जब आप सादर प्रणाम है। और मैं देख रहा था कि पूरे दर्शक दीर्घा में कार्यक्रम बहुत अच्छा चल रहा, तो अभी तक चल रहा है, तो अगर कहीं से थोड़ा सा ही बट होता है तो दिक्कत होती है। आइए प्रेम से बोले सच्चे दरबार की जय हो। और सम्मानित दादाजी
आइए, आओ फलाने भैया।